बच्पन में अब कैसे थे बच्पन में बच्पन में जमीन आस्मान राखी सनी का फरक पढ़ चुका है आज में तुमको बताऊँगा हमारा चाइल्धॡ और आज कल के चाइल्धॡ के बीच का प्रकाश वर्ग किलोमेटर अंतर का फरक जब हम बच्चे थे और हमें बिन बुलाई टट्टी आती थी तो हमारी मा पोचा या न्यूस पेपर से साफ करती थी और आजकल के बच्चों को 20-25-25 रुपई का डाइपर लगता है मतलब 20-20 रुपई की एक टट्टी होती है इनकी और ये बच्चे पीते तो सिर्फ सफेद दूध है तो टट्टी पीली क्यों निकलती है इनकी इनके पेट में क्या कलर पिंटर बिटाय होता है क्या जो पीला आउटपुट मिलता है तुम सबको तो याद होगा हम बच्पन में लट्टू या भोरे से खेलते थे गोटियों से खेलते थे दोस्तों के साथ छुपा-चुपी खेलते थे क्या मज़ा आता था मतलब एक अलग ही दुनिया में खोय रहते थे हम और आजकल आजकल के बच्चे लुपा-चुपी तो खेलते है लेकिन माबापके साथ फोन पे पॉन देखते देखते गोटिया तो खेलते है लेकिन सिर्फ दो, वो भी खुट की गोटिया बोरे की जग़ फिजेट स्पिनर खेलते है कल एक बच्चे से पुछा ये फिजेट स्पिनर से क्या आनन्द आता है बोलता है टेंशन दूर हो जाता है मैंने उससे पुछा तुझे क्या टेंशन है बोलता है ये फिजेट स्पिनर खरिदने के लिए पापा के जेब से 200 रुपे चुराए थे ये बच्चा तो बाप निकला मेरा खोया हुआ साप निकला आज कल के स्कुल के बच्चो को लड़की पाटाना मतलब बाया हाथ का खेल बन चुका है दो बजे लड़की दिखी तीन बजे फ्रेंड रिक्वेस्ट बेजी शे बजे से चाटिंग दस बज़े तक I love you काम खतम अपने टाइम में हम जब पापा मम्मी के साथ टीवी देखने बैठते थे प्यार शब्द सुनते ही हम इधर उदर देखकर सिर खुजाएंगे पेर खुजाएंगे महबबत सुनते ही प्यास लगती थी सुसु लगती थी किचन में चले जाते थे और आज कल के बच्चे साथ गंटे में आई लव यू मा की आक पता नहीं ये बच्चे इतने फास्ट बन के से गए स्कूल में क्या सिखते ही ने कल ठोके सो आज ठोक आज ठोके सो अब मैं जब चोथी क्लास में था ना मुझे एक लड़की से प्यार हो आता मैं ऐसा दूर बेंच पर बेटा घुरता रहता था बस उसे वो शक्तिमान के से दुश्मनों के उपर आखो से लाइट छोड़ता था वेसे मैं उस पे प्यार की कोस्मिक लाइट छोड़ता था ऐसा खुचुक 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 पूरे चार साल बाद आठवी क्लास में मैंने डिसाइड किया कि चलो आज उसे बताई देते मैं घर से निकलते वक्त अपनी लखी वाली अंडरवेर पहनी बालों पे आधा किलो नारियल तेल मलके वो चंपू हेस्ट्यल बना के स्कूल पोचा वहाँ जाते ही देखा उसके साथ बेंचो स्कूल में ये लड़किया आकेल क्यों ने होती मतलब हमेशा बेंचो की तरह जुन्ड बना कर क्यों रहती है तू देखे का ना सुसू करने के लिए भी ये लोग गुरूप में जाएंगे और गुरूप की सारी लड़किया हमेशा हस्ती रहती है फिर मैं उसके पास उसे आई लोग यू कहने के लिए गया और इनका भी फिक्स डायलोग रहता है हमेशा लेकिन मैं तुमें ठीक से जानती भी नहीं मैं जब स्कूल में जाता था ना वो स्कूल के गेट के बाहर एक अंटी ठेला लगा थी दो रूपे के कुरकुर के पैकेट एक रूपे के 20-25 मीठी गोली आती थी जो हम ऐसे शट के जेब में डाल कर खाते थे आज करा के बच्चों के जेबों से 100-200 रूपई तो ऐसे राश्ते पर गिर जाते इनकी एक जेब में क्रेडिट कार्ड, दूसरी जेब में डेबीट कार्ड, तीसरी जेब में डॉलर, चोती जेब में बिटकॉइन लेकर गुमचते थे बेंचुत हाजार दो हजार रुपए के बर्गर पिजा तो ऐसे चबा के खा जाते हम स्कूल बैग में वाटर बॉटल लेके जाते थे ये टिंडे किंग फिशर की बोतले लेकर बेटते क्लास में अगर बोर होने लगे तो टीचर को भी पिला देंगे तुझे पता है वो हम 10 तो का फोनी स्तमाल करते थे जिसमें सिर्फ एक गाना आता था चल चल जैए गर शीया चल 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 चली और अज टाइम में 500 रुपए मांगने पर भी हमारे पापा ने बारगेनिंग करके 100 रुपए में एडमिशन लिया था मेरा सुधर जाओ फकिरो शिक्षा के नाम पर यह एक 30 लाक रुपए डोनिशन लेते हो तुमारे वज़े से असली टैलेंटेड बच्चे पेशो की कमी के कारण उपर की शिक्षा प्राप्त कर नहीं पाते यह शिक्षा कोन है तेरी भेन की मौसी अपने टाइम में अब यह बनकर अपना टाइम पात साल हुए ने दस्वी क्लेर हुए अपना टाइम अपना टाइम लगा रखा है बाबा आदम की जमानी की पाइदाशेक है और तुम बच्चे जवान बुडे जो भी है वीडियो प हम कान्या टाइम लंच को भी हमाने लो उड़ा गॉः झाल हाएँ कर दो है क्ज़ लगे करता साल बुड़ Challenge Challenge ै